Hello friend, welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप Instagram ऐप यूज कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट होती है कि सर instagram account को परमानेंटली डिलीट कैसे करते हैं। instagram account को परमानेंटली डिलीट करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। बस आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से सीख पाएंगे और फाइंड कर पाएंगे और डिलीट कर पाएंगे अपने Instagram के परमानेंटली अकाउंट को। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर Instagram ऐप ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपने प्रोफाइल को ओपन करेंगे, फिर आप राइट साइड के टॉप कॉर्नर पर थ्री लाइन में क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन आता है सेटिंग्स का, सेटिंग्स में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर Instagram की जितनी भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है हेल्प का, हेल्प में क्लिक करेंगे। फिर आपको यहाँ पर हेल्प सेंटर में क्लिक करना है। फिर आपको किसी एक ब्राउज़र को सेलेक्ट करके ओपन कर लेना है। इतना करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर लैंग्वेज को सिलेक्ट करना होगा। इसके लिए थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर हिंदी में क्लिक करेंगे और जो भी आपकी लैंग्वेज है वो यहाँ से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है। जैसे करेंगे यहाँ पर आपकी लैंग्वेज चेंज हो जाएगी। अब आपको राइट साइड के टॉप कॉर्नर पर थ्री लाइन में क्लिक करेंगे, मैनेज योर अकाउंट में क्लिक करेंगे, डिलीट योर अकाउंट में फिर से क्लिक करेंगे। फिर लिखा है how I do delete my Instagram account, यहाँ पर क्लिक करेंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, डिलीट योर अकाउंट में फिर से क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद यहाँ पर लिखा है डिलीट योर अकाउंट, यहाँ पर आपको अपना रीजन देना है। यहाँ पर क्रिएटेड सेकेंड अकाउंट में ओपन करना चाहते हो इसलिए यहाँ पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पर अपना आपको अपना पासवर्ड डालना है। याद करना है जो भी आपका पासवर्ड है वो यहाँ पर पासवर्ड डाल लेंगे। नीचे जाएंगे और डिलीट अकाउंट में यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। आपको ये ध्यान देना है कि एक महीने के अंदर आपको अपने अकाउंट को दोबारा से लॉगिन नहीं करना है। अगर लॉगिन करेंगे तो डिलीट नहीं होगा। तो आपको यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद डिलीट में क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट हमेशा के लिए परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.